नमस्ते फ्रेंड्स, तो देखिए पहले हम लोग जो जहाँ पे बात किए थे कि बिटकॉइन के बारे में, तो बिटकॉइन ट्रेडिंग के बारे में आज एक बार और एक बार बात कर लेते हैं। डे चार्ट में हम लोग देखेंगे, डे चार्ट में देखिए यहाँ का जो भी जोन है ये पूरा के पूरा रेजिस्टेंस जोन है, ठीक है ना। देखिए जो भी चार्ट आप लोग देख रहे हैं उस चार्ट को अच्छे तरीके से देखना। डे चार्ट में देखेंगे यहाँ पे क्यों ब्रेकआउट हुआ, ठीक है। उस उस टाइम मैंने बोला था कि देखिए यहाँ पे एक फ्लैग पैटर्न बना हुआ है, ठीक है ना। तो फ्लैग पैटर्न के जब भी ब्रेकआउट होगा तो थोड़े बहुत यहाँ का जो भी लेंथ है ये लेंथ की तरफ यहाँ के हो सकते हैं, तो इससे थोड़े बहुत और ज़्यादा जा सकते हैं, जा यहाँ तक जा सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ तक जाएगा तो बिटकॉइन में और ज़्यादा बुलिशनेस आएगा और उसके साथ साथ ए, ए लेवल तोड़ेगा तो और ज़्यादा बुलिशनेस आएगा, ठीक है। देखिए बिटकॉइन का जो भी आप लोग बिहेवियर देखेंगे तो पूरा के पूरा एक, एक, एक बार बिटकॉइन का बिहेवियर देख लेते हैं कि कैसे ओपन हुआ और किस तरह का इसका बिहेवियर है और किस तरह वो गया था। मार्केट को एक बार एनालिसिस करेंगे ना तब देखेंगे कि आ, मतलब कितना बढ़िया सा रैली होता है। मतलब देखिए यहाँ पे बिटकॉइन देखिए पूरा के पूरा 2018 साल तक कुछ भी नहीं था, ठीक है ना। 2010 से 18 साल तक बिटकॉइन में उतना खुश खास कुछ हुआ नहीं, लेकिन अठारह सत्रह अठारह साल के बाद तुरंत एक चार्ट चला गया यहाँ पे। और उसके बाद देखिए यहाँ पे एक मतलब अब जो भी बता सकते हैं, ये इसको कप एंड हैंडल भी बना, बता सकते हैं और या तो डब्ल्यू पैटर्न भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो दोनों तरफ की देख सकते हैं। जब भी इसका ब्रेकआउट आया तब देखिए इतना बुलिश हो गया 2020 के बाद तो बस इसका मतलब फटना था तो फट गया। तो उसके बाद तो एक रैली से रैली हो रहा है। तो इस लेवल पे देखिए उसके बाद फिर से गिरावट आई और इसके बाद 2021 साल में जो भी गिरावट आए, मतलब हमारा इंडियन मार्केट में भी गिरावट आया था, तो उसके साथ साथ इसमें भी अच्छा खासा गिरावट आया था और वहाँ यहाँ तक चलाया। तो यहाँ पे सोचा कि बिटकॉइन में और कुछ बचा नहीं है, बिटकॉइन में सब कुछ खो दिया है, तो जो लोग मतलब यहाँ से निकल गया तो ये निकल ही जाता है, ठीक है ना। वो शेयर मार्केट में भी होता है, हमारे इंडियन मार्केट में भी होता है और बिटकॉइन में भी होता है, सेम चीज़ होता है। और इसके तरफ जो भी सोचा कि नहीं इसमें रखना चाहिए तो रखा और उसके तरफ देखा। और देखिए वीकली चार्ट में देखेंगे तो वीकली चार्ट में आपको अभी भी कितना बिटकॉइन में नजर आ रहे हैं कि बिटकॉइन में कितना ज्यादा बुलिशनेस है, आप देख ही सकते हैं। तो बिटकॉइन में देखिए यहाँ पे एक बार मैं कैलकुलेशन करके बताता हूँ, जो भी बिटकॉइन में इन्वेस्टमेंट की तरफ रखते हैं मैं उसमें भी बात करूंगा कि फाइव मिनट्स चार्ट में भी मैं बात करूंगा, उस ऐसे कोई दिक्कत नहीं। लेकिन देखिए बात यह है कि एक बार देख लेते हैं कि कितना तरफ जा सकते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक का सफ़र बनाएंगे तो सीधा के सीधा हम लोग बना लेते हैं यहाँ से कहाँ तक जा सकते हैं, ठीक है ना। तो हम लोग यहाँ से देखेंगे तो सीधा के सीधा देखिए एक लाख की तरफ दिख रहा है, ठीक है। तो वीकली चार्ट में दिखा रहा है कि एक लाख तक की तरफ जा सकते हैं। तो आप लोग वीकली चार्ट को देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि बिटकॉइन कितना ज़्यादा बुलिश है और कितना ज़्यादा जाने का उम्मीद यहाँ पे है। तो इसके तरफ आप लोग वीकली चार्ट में दिख मतलब इन्वेस्टमेंट जो भी बिटकॉइन में करते हैं तो उसके लिए ठीक ठाक है, ठीक है, लेकिन टैक्स तो बहुत ही ज़्यादा है। तो आप लोग फ्यूचर देख सकते हैं, जो भी फ्यूचर ट्रेड करना पसंद करते हैं तो हमारे फ्यूचर ट्रेड में आ, मतलब बिटकॉइन का जो भी Delta Exchange का यहाँ पे फ्यूचर चार्ट भी आप लोग देख सकते हैं। चलिए अभी दिखाता हूँ कि अभी फाइव मिनट्स के चार्ट के हिसाब से क्या करने वाला है। देखिए फाइव मिनट्स के चार्ट के हिसाब से अभी के स्पॉट्स में चार्ट दिखा रहा हूँ फ्यूचर का। ये लेवल जब भी ब्रेकआउट करेगा तब क्या होगा, इस लेवल के नीचे एक बार क्लोज दे दिया तब समझो सीधा के सीधा यहाँ की तरफ आ सकते हैं, ठीक है ना। तो कहाँ तक की तरफ, forty six thousand nine double eight की तरफ, ओके। तो इस तरफ आ सकते हैं। तो इस लेवल को मतलब लिख के रख सकते हैं। अभी देखिए इसके नीचे की मतलब ब्रेकडाउन दिखा रहा है, तो ब्रेकडाउन एक बार हो जाए तो उसके बाद इसका नीचे एक बार क्लोज दे दे, ठीक है ना, तो वहां से नीचे जाने का संभावना बहुत ही ज्यादा हो जाता है। और इसका जब भी ब्रेकडाउन आएगा तब सीधा के सीधा ये यहाँ की तरफ लेके आ सकते हैं, ठीक है, ये पूरा जोन की तरफ लेके आ सकते हैं। तो इस लेवल को अच्छे तरीके से देखना। तो चलिए और एक बार मुलाकात होगा हमारा आ, और एक नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय। और जो भी इन्वेस्टमेंट की तरफ जो भी जानना चाहते हैं तो उनके लिए आज वीडियो था, और कैसे तरीके से हम लोग इसका प्लान करेंगे उसके लिए भी हम लोग और एक बार वीडियो बनाएंगे। और इस वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी से भी ज़्यादा लाइक बन जाए तो यहाँ पे मैं कोशिश करूँगा हफ्ते में दो बार तो बिटकॉइन के या तो इस ट्रेडिंग के ऊपर मतलब क्रिप्टो करेंसी के ऊपर हम लोग वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो चले आज के लिए इतना ही, फिर मिलोगे तो नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय। और इसको देखते रहिए ये टारगेट पूरा होता है क्या नहीं, ठीक है। चलिए बाय बाय।